असलाम ओलेकूम विवर्स ये आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी छोटे बचे की बचे हुए कपड़े जो मैं सीती हूँ उनसे तो उनसे मैं आपको सिखाऊंगी आज खुबसूरत सी एक रली खुबसूरत डिजाइन वाली छोटे बचे की उसका बड़ी वीडियो में पहल पकूर्टी पर बना हैं और दर्मयान में जोड लगा लिए हैं इस पर चाल खाया को भी और इसको और इसको यह चाल करल कि में एक रली बनाऊंगी मेरी स्क्रीन के उपर आपको नजरा रहा होगा कि इस तरह बड़ी रली का एक डिजाइन है उसी तरह का डिजाइन में आपको छोटी रली पर बनाना बता रही हूं तो इसके लिए हम उसका फूल काट लेंगे तो सबसे पहले एक फूल बना रही हो मैं यह 13 इंच का तेरा इंच की एक पटी काट लेंगे पहले उसके बाद एक पटी हो गए 8 इंच की दो पटियां काट लेंगे आप वीडियो ऐसे पूरा मुकमल देखेंगी तो आपको बिल्कुल पता चल जाएगा कि यह किस तरह बनाए बहुत ही असान है बस सिरिफ थोड़ा तवज्जा से वीडियो देखने की जरूरत है यह दो पट गए है उसके बाद वो आठे इंच थे और इसकी चार चार इंच की हमें दो पटियां काट लूँगी इस तरह इस पटि की जो जोड़ाई है यह चार इंच है इसने चार इंच की बहुत लंबी पटि एक मैंने बना ली थी जिसमें से दुबारा मैंने यह पीस बना लिए हैं अब यह फूल इस तरह बनेगा यह देखें एक यहां पे यह रखेंगे यह मैंने दो पीस काटे थे इस तरह और एक यह वाला यहां पे रहके और यहां पे इस तरह यह फूल तियार हो जाएगा तो इसके मजीर इस तरह ऊइट पूरी लंबी चार इंच की काट लिए अब इसमें से मैं इस तरह की दबिया निकालोंगी जो इनकी साइडों पे होंगी यहां पर इस तरह मुकमल करोंगी यह वाइट पटी के ओपर दुबारा से इस तरह यह कपड़ा रखते हुए मैंने बहुत सारी पटियां बना ली हैं, इस तरह मैं इस पूरे कपड़े की पटियां बना लूँगी, इस तरह रहके, जो के उसके साथ अटेज होंगी, एक और कलर की पटी है, वो भी इसमें इस्तमाल होगी, यह भी मैं इस तरह से इस पूरी पटी की डबियां बना लूँगी, इस तरह इसके बाद मैं आपको अटाइज करने के तरीका दिखाऊंगी विवर्स यह मैंने सिले लगा कि सारे डबों को अटाइज कर लिया है आपस में अब मैं इसके साथ यह एक और पट्टी लोगी लंबी पूरी जो के मैं इसकी साइडों पे इस तरह चारों तरफ से लग कि दा लिया है यह साइड पे भी फूल प्टटी की तरह इस दर से भी अब इसके ओपर दॉपर बदा द mein से सारी जो हैं जो है ना 2-2 इंच के दो इंच के यानि 2 इनच से दर से श्राइज की तरह के माने थीती तरह च हम श्लय कैस श्मीन से 2-3 ऊबहुत सरे वीते हैं कृच साइड पे इस कपड़े को रखके और इस तरह से एक पीस उठा के ऐसे फोल्ड करके समोसे की तरह इस तरह फोल्ड करके मैं यहां पर सिलाई लगाती जाओंगी वाइड दिखा देते हैं आपको सही नजर आएगा हो कि इस तरह नहां से हैं समोसे की शेप इस तरह से यहां पर आपके सिलाई लगा जाऊंग Nori और मैं एक एक अ कार डाजमा चार डाऊंगी चार चार चा से में चार गा लगा लंगी जब सिला ह याँ और सीधी बनाएं पिर जब सीधे होंगे तो इस तरह नज़र आएंगे ये विज़र्ट आप इसे मैं बैक सैट वाला कप्रा लगाँगी और उसके बाद मैं इसे सीधा करके आपको दिखाती हूँ आपको अगर ये विज़र्ट अच्छी लगी तो इसे जरूर शेयर कर दें ताकि और जो भी से पैदा उठा सके जैसे क्यापकर जानने वाले थी इस तरह के इसना कोई काम करते होंगे विवर्जय मैंने बेक साइड इसकी लगा ली है तिन साइड पर मैंने इसकी सिलाई लगा लिए ये देखिए है ये समोसे अंदर रखते हो और इसतर लगा ली है तीकि तीन साइडों पर मैंने ऐसे सिलाई लगा लिया और एक साइड इसकी छोड़ दिये अब जब हम इसे सीधा करेंगे तो ये इसके समोसे इस तरह साइड पर आजाएंगे यह देखें यह इसकी back side और यह इसकी front अब इसे बिल्कुल सीधा कर लेंगे सीधा करके मैं आपको दिखा देती हूँ इस तरह यह इसकी back back side और यह front अब इसे दुबारा उल्टा कर लेंगे मैंने उल्टा करके रख लिया अब हम इसके अंदर थोड़े कपड़े सेट करेंगे जो के मैं आपको दिखा देती हूँ मैंने इन कपड़ों की तेह ऐसे लगई है जितनी इसकी लंबाई और चोड़ाई है यह एक पुराना दुबटा यह इस तरह सफेद के लगका था लॉन का जो कि दो तेह हो के बना है और इसके ओपर एक और मैंने यह कपड़ा काटके रख लिया है यह इसकी तेह लग गई इसके ओपर इतनी तेह कि यह जितनी यह फूद चारली हमने त्यार की थी अपने ही अब जो है ना हम इसे इस तरह फोल्ड करते जाएंगए जैसी रजाई के कबबच चड़ाने के लिए उसे फोल्ड करते है पूरा सیट हो गया ये तेह देखें इस तरह ये फोल्ड होता रहा है यहां पर अब हम यह जो इसकी यह अंदर वाली साइड है इसे इस तरह करेंगे पिदर से ही पिदर से भी त् सीधा करना शुरू करतेंगे यह देखे अब मैं सीधा कर रहे हूँ और यह जो कपड़े डले में और यह उपर वाली तैख और नीचे वाली तैख को मैं से अपने हाथ से रखते जाऊंगी अराम से और इस पूरे संची इसको इस तरह खुला करती हूँगी और हाथ रखे रहूंगी ताकि जो नीचे कपड़े रखे हैं उनकी तैह ना खराब हो इस तरह से यह पूरे इसके कौने निकाल लेंगे अच्छी तरह से इसी तरह बिल्कुल सीधा से हमने सीधा किया है तो इसके जो अंदर वाले कपड़े इसकी सीधी तैह में ही आ गए हैं अगर आपको कहीं से बिख्रे वे महसूस हो तो दुबारा आप उन्हें सीधा कर सकती है बस आपने इसे बिल्कुल ऐसे सीधा रखना है ताकि इसकी तैह है अंदर वाली वो खराब ना हो इस तरह करते हुए यह देखें मैं इसे सीधी साइड से दुबारा सीधा कर लेती हूँ आपको दिखाने के लिए बिल्कुल ऐसे अब यह वाली जो साइड है इसे मैं सुई की मदद से आगे वाले और पीछे वाले दोनों साइडों को ऐसे मोड़ के यहां से देखें अब इस तरह पिछली साइड को मोड़ के और अगली साइड को इस तरह रखके यह जो पूरी साइड है इसको मैं सुई से बंद कर लोंगे और इसके ओपर सिलायां लगा लोंगे सुई वाली तो यह हमारी रली तियार हो जाएगी उमिद करती हूँ आपको अगर आपको टांके दूसरे हाथ वाले लगाने नहीं आते तो आप इस तरह जैसे कि यहां मैंने सुलेयां लगा दी हैं जिस तरह फूल था उसी तरह से बस कलर इसके साथ का लगाया है देखें आप इसकी बैक साइड और यह आइडिया मैंने सरिफ उनके लिए बताया है जो बहुत मेहनत करती है अपने घर में चाहती है कि कपड़े हमारे जो बच्चे में वोजाया नहो इस तरह कर सकती है